सिहोर जिले के नसरुला गंज तहसील में प्रभारी मंत्री आरिफ अकील ने आपकी सरकार आपके द्वार माध्यम से लोगों की समस्याइं सुनी और निराकरन करने के आदेश दिये इसी कड़ी में कई अधिकारियों को कड़ी निर्देश भी दिये गए देखिए ये खास र अधिकरम को समबोधित करते हुए आरिफ अकील ने सक्त लहजे में अधिकारियों को कहा कि अधिकारी ग्रामीनों की समस्याइं सुने और उन समस्याओं का सेग्र निदान करें इसमें किसी भी प्रकार की अंदेखी ना करें वहीं जनता को समबोधित करते हुए कहा कि माननी कमलनाथ जी की सरकार ने आप सब से किया है वह पूरा होगा आपके जो भी काम है वह पूरे होंगे और जो सरकार ने आपको वचन दिये हैं उन सभी वचनों को पूरा किया जाएगा एस मौके पर प्रभारी मंत्री के साथ कलेक्टर जय गुपता, एस पी, शी, शेंद्र, चोहान, जिला पंचाज, सी, और उन, विश्व कर्मा और सभी विभाग के अधिकारी भी मौजूद है। मीडिया से चर्चा करते हुए प्रभारी मंत्री ने भाजबा सरकार पर निशाना साथते हुए कहा कि हमें लगा था कि प्रदेश में 15 वर्षों से शिवराज सरकार हैं तो उनका विधान सभा शेत्र विक्सित होगा, यहां पर कोई समस्या नहीं होगी, लेकिन यहां आकर देखा तो आवेदरों के ढेर लगे हैं, रोड, पानी, बिजली, आवास जैसी बेसिक सुविधायों का अभाव हैं हम तो पंदा साल के गट्डे को बूर रहे हैं, हम समय रहे हैं, पंदा साल बाद जाएंगे, यह चमन बना हुआ होगा है था लोग है, सोच रहे हैं कि बहुत बड़ा बड़े-बड़े शेयरों के मकाबले में विक्कास होगा, हम यहां जब आओ, जब रोड, डाली, आवा है, यह रोज़कारी लब सामने आती है, खेल मदा, इस्कूल लब सामने आ रहा है, यह पंदा साल के गट्डे के पूरा करने के लिए हमें, और आदा समय होगा होगा है, आपको बता दे हैं कि इन दिनों कमलात सरकार के मंत्री, आपकी सरकार आपके द्वार कारिक्रम के तह एपी न्यूज नसरूला गंज